दोस्तो वेल्कम बैक टो मैं चैनल आज दिखाने जा रहा हूँ स्टियारिंग गियरबोक्स जो कि बहुत ही आसान है देखने से समझ में आ जाएगा कैसे करना यह आ के दिखा दाओ और चलेन को खर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करदीजिए और यह दिखिए यह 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 घीर्ग्त कूर बीकर सब्लब कंद अरुमेटर 127 वे अमेहें आजएन सी जो है यह खुल देंद अब पेले लोक रहता है चाहने लोक छुडाके तरह निकल लेना है कि फिर फीड्मेंग आंप जो है उसको निकाल लेना है इदए वनगे वियों स्टेप दिखा रहे हो कैसे है सों कि इसको त्रॉबसर्प्रे मार लिक् 5000 आपको अब देखे खुल गया है अभी चेकनेट निकाल के इसको बाहर कर लेना है पीटमेन आपको अगर पीछे में नीचे में जो है कि वाइस नंबर कर श्कुरू है इसको निकलने लूज कर लेना है सब पहले कि पहले सबको लूज कर लिया कि बहुत ही आसान है अब एक बार देख लेंगे पूरा वीडियो आगे एंड तक देख लिजिए तो देखने से अपको आसान हो जागा कोई भी स्टियरिंग यह पना सकता है यह देखे वो करने के बाद पीडमें डाम लागा के थोड़ा से घुमा देंगे तो यह कफर बाहर आजाएगा अलका करके जादा भी नहीं भूमाना है और देखे कफर बाहर आगया है उसके बास इसमें रोलर बेहर रिंग रहता है और नीचे में अफाषर रेता है कि यह रिंग है और उसका नीचे वासर बैठता है कि आगे मैं दिखाऊंगा वन बैवन और इसको देखिए इसको गुमाएंगे अब दिख्वाएंगे तो अभी धीरे धीरे बाहरा आ जाएगा कि सीधा करके निकलना है नहीं तो बहुत टाइट हो जाएगा एकदम स्ट्रेट करके निकलना है हाथ को यह दिखें यह आगया यह एक्चुली स्टेरिंग जो है रिसार्कुलेटिंग बॉल टाइप है अंदर में ब्यारिंग रहता है बॉल ब्यारिंग रहता है इसका अंदर 37 बॉल रहता है यह आगे वीडियो में दिखाऊंगा कभी यह बहुत टाप रहता है यह निकल जने के बाद वान बाई वान और राइट लेफ्ट राइट ऐसे करके घुमाघुमा के खुसाना पड़ता है यह दूसरा वीडियो में बना के दिखाऊंगा आपको कैसे करना पड़ता है यह जो रोत नहीं पड़ता कभी खुलने का इसलिए इसको साप करके फिर लगाना है और में जो है यह सील को इसको भी निकल नाज है और बाकि दुस्रा साइड में जो वह भी निकलने ना पड़ेगा वैसी तरह के से दग् quería देख नीचल गया है कि अधिकनल गया है नीकल गया है अभी क्या करना है सार क्रिता है कि तो पर इसका सार क्लिप को खोलना है और इस हर क्लिप थोड़ा सा ध्यान से खुलिएगा क्योंकि बहुत टाइट रहता है इसको खूलने के टाइम कभी अब यह देखे सरक्लिप का आराम से दिरे दिरे एक जोली निकालना है नहीं तो चटक के आ सकता है आग फांग में चोड़ा सकता है इसको क्यार फुली बहु है इसको ओकन किजिए अच्छा इसको उपन किजिए और तोस्ता अट्राइस प्रवाइब निकल गया है कि अब दूसरा साइड में भी सरक्लिब निकल लेना है दूसरा साइड निकलने के बाद आप देखिए टूल्स जो है टूल्स लगाना पड़ेगा ये यह यारिंग को निकलने के लिए ये टूल्स बना लिजाएगा बन जाएगा वो पॉलर में गुशाक है कि अब अब गुश गया है और ये उपर से लॉक को टाइट कर देना है एंइ अ कशिए अ कम खूश अ कि कर लेना है कि भिए रही आसानी से आजाए अगर कहीं डास्त है और अगर राश्ट का गया जंक लिखार तो मैं देखरी निकल गया Hem Di. कर देखा है है कि अब निकल गया है यह यह को यह करता है अब करता है कि अब परेट करता है और प्रेसर को रिलिज कर देता प्लास्टिक का वह एक वासा टैप का वो लगाना है फिर वो रिंग आपको लगाना पड़ेगा अंदर में इस वाइल यह एक वो duty में लग गिया और दूसरे साइड में इसमें क्रा इसे कर लेना है कि इत्ति कि सब्सक्राइब गाना है इसको क्या वाइल टेंट और यह फियादा Vegойд वह आवynn नहीं आता है इसको भी निया फिट कर लेना है अब उसके बाद रोलार को अच्छे से क्लीन करके फिर वान बाई वान उसका उपकर डालना है एक टाल गया है और प्लास्टिक लोग आता है प्लस की प्रेसर से इसको लॉक करके रखता है इनिक्स पर देखके लगना है जो बुचौणा वाला है वह अंदर साइड रहेगा चौटा वला एक ब्र का कोलर साइड में रहेगा चाउड़ा वन साइड आंदर मैं कि यह कि इसके में एक वासर रहता है उसके बाद भी यह रिंग ड़ privat दाल ले ना है वे और दूसरा साइड का व्यर८िए इत्थेे म०्स question वें डियुक्त अधर है इसके बाद यह रिंग रहता है कि कि अ ङाद मेंगे कर लेता है XD और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ग्रेज भी दे देना है थोड़ा बहुत ज्यादा भी नहीं थोड़ा-थोड़ा ग्रेज डाल देना है डाल के ब्यारिंग को साइट से और इसमें देखे यह प्लास्टिक कवर ऐसे लगाना है प्लास्टिक कवर और यह जो ग्रूफ है य ऑन्दर से उदर से सेट डल के हैं और क्या कीजिए गा अंदर से हाथ घुसा के जो प्लास्टिक का जो कवर स्पोट करके रखिएगा नहीं तो क्या होता है जो रोलर है बाहर के बाहर हो के गिर जायेगा गिरने का चंसस ज्यदा रहता है पर देखें इसको स्टेट करके पपकड़ लेना है यह अंदर से इधर से हाथ पकड़ पकड़ के रखा है वो प्लास्टिक जो कवार है उसमें पकड़ के इधर से दिरे-दिरे-दिरे ठोगना है कि नहीं तो वो राइं बहार नग गिर जाएगा अजिए दिरे-दिरे तोट ठोड़ के कि उसलिए प्रेस में करने से अच्छा रहता है इसका इसमें इसका टूब सता अधो है धीरые बिदरे स्मूथ लिए घुश जाएगा और उधर भी घुमा के देखना है वह जाम तो नहीं हो जा रहा है सेफ्ट यह तो रोलर बाहर आजाएगा नो ढूंए और वह जो है वह गुरूब बराबर मैच करके जना है तो नहीं अधर और अंदर से उसको पकड़ के रखना है जो मस्ट भी नहीं कोड़ दिक्कत होता है बार बार खोल जाता है तिक हैं अंदर मैं फ्कड़ मैं पकड़ करके है में क्या करना है अभी हुआ कि देंख record अगया है फुरा गुमाक के देख लिजे और सकति गया यह जेगा में रखना है ताफ की बाहर का से जो हैसनी से लौक हो जाए क्या भी हो गया है कि अभी क्या करना है स्टेरिंग ओएल क्या करना है तो आप फोड़ा सा तीत बाहर रखना पड़ेगा अभी या जब घुशाएंगे न उसको धीरे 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 खोलना है तोड़ा सा भी अगर तेड़ा रहेगा घुज नहीं घुजएगा जीरो जीरो रहता है यह देखे धीरे धीरे लेके चाना है और उधर से धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा घुमाना है अभी अभी थोड़ा थोड़ा घुमाना है अभी देखे थोड़ा घुमा दिया अंदर चला गया उसके बाद य है अभी कुछ नहीं करना है अभी थोड़ा वायल डाल के कफर को लगा देना है यह वायल डाल दिया और इसको केरफुली डालिएगा क्योंकि उपर का भी या रिंग जो है खुल के गिर सकता है ठीक है खुल के नहीं तो गिर जाएगा आप टाइट करेंगे तो तूड बराबर है की नहीं है आपका नहीं तो स्टियरिंग कम जड़ा कटेगा लेफ्ट जयादा राइट कम ऐसे हो सकता है तो इसलिए आर्म को लगा के एक बाद चेक कर लिजिएगा उसके बाद दो साइट का निया शील आया है यह सील बिला डाल लेना है अब है बहुत आसान है सब्सक्राइब कर दीजिए और आगे कोई वीडियो के लिए अब कमांड में जुरूर बताइए कुछ अगर यह देखिए दूसरा साइड में भी सील को अच्छे से लगा लेना है कि लगा लिया है कि अभी टॉप में पहले एक रबर सील आता है उसके बाद प्लास्टिक का सील इसको ग्रूप मैच करा के स्टेट करके लगा दीजिएगा फुड़ा अराम से ठूकेएगा प्लास्टिक रहता है